सब इंस्पेक्टर भर्ती 2021 के paper leak मामले में एसओजी ने रविवार देर रात को राजस्थान लोक सेवा आयोग के पूर्व सदस्य रहे रामूराम राईका को गिरफ़्तार किया है। रामूराम पूर्व मुख्यमंत्री Vasundhra Raje का नजदीकी माना जाता है। राजे ने अपने दूसरे कार्यकाल में राईका को आरपीएससी की सदस्य बनाया था। राज्य के राज में मलाईदार पद पाने वाले राईका Bhajanlal सरकार में एसओजी की गिरफ्त में आ गया है। नमस्कार, मैं शेख जोया, आप देख रहे हैं The Nagari News. दरअसल रविवार को दोपहर रामूराम राईका को पूछताछ के लिए बुलाया गया था। लंबी पूछताछ के बाद एसओजी ने देर रात उसे paper leak मामले में अरेस्ट कर लिया। रायका को पूर्व मुख्यमंत्री Vasundhra Raje ने आरपीएससी का सदस्य बनाकर उपकृत किया था। 4 जुलाई 2018 को उन्हें आरपीएससी का सदस्य बनाया गया। उनका कार्यकाल 4 जुलाई 2022 तक रहा। सब इंस्पेक्टर भर्ती 2021 की लिखित परीक्षा के दौरान रामूराम राईका आरपीएससी के सदस्य थे। हालाँकि इंटरव्यू होने से पहले उनका कार्यकाल पूरा हो गया था। रायका की गिरफ्तारी से प्रदेश की राजनीति में भी हलचल मच गई है। लोग यही चर्चा कर रहे हैं कि बीजेपी के कार्यकाल में जिसे पूर्व में बड़ा पद देकर उपकृत किया गया, उसी को अब बीजेपी के ही शासनकाल में गिरफ़्तार करना पड़ा। बताते चले, रामूराम राईका साल भर पहले ही विवादों में आ गए थे, जब उनके बेटे और बेटी का सब इंस्पेक्टर भर्ती 2021 में सिलेक्शन हुआ था। उन दिनों में दावा करते रहे कि उनके दोनों बच्चों ने मेहनत की है, पढ़ाई के बलबूते ही वे सब इंस्पेक्टर बने हैं। अब एसओजी ने रामूराम राईका के बेटे देवेश और बेटी शोभा राईका को भी paper leak मामले में गिरफ़्तार किया है। देवेश और शोभा को जयपुर में मौजूद राजस्थान पुलिस अकादमी से गिरफ़्तार किया, जहाँ वो ट्रेनिंग ले रहे थे। फ़िलहाल दोनों एसओजी की रिमांड पर है। अब उन दोनों का पिता रामूराम भी एसओजी की गिरफ्त में है। ऐसी तमाम और खबरों के लिए देखते रहिए The Nagari News. शुक्रिया।